आज हम बताएगी कि कहां से rekha की अमिताभ के साथ गहरी दोस्ती शुरू हुई थी। जया बच्चन और rekha के बीच कैसा रिश्ता था। जया बच्चन rekha से उम्र में छह साल बड़ी हैं। अपनी पहली फिल्म से जया बच्चन पर अच्छी एक्ट्रेस होने का टैग लग गया था। rekha को अपनी एक्टिंग की काबिलियत साबित करने में कई साल लग गए। आप जानते ही हैं कि rekha का शुरू का जीवन कैसा था। कुछ फिल्मों में काम करने के बाद rekha ने जुहू बीच अपार्टमेंट में अपना फ्लैट खरीद लिया था। ये उन्नीस सौ बहत्तर की बात है, तब rekha 18 साल का थी। उसी अपार्टमेंट में जया बच्चन भी रहती थी, इसलिए अक्सर आमना सामना हो जाता था। उनकी अच्छी जान पहचान हो चुकी थी, जो बहुत अच्छी दोस्ती में बदल चुकी थी। rekha प्यार से जया को दीदी भाई कहती थी। बहुत बार समय बिताने के लिए rekha जया के घर चली जाती थी। बहुत बार जया बच्चन rekha को समझाती कि अपने कैरियर और लाइफ के बारे में सीरियस हो जाओ। जया के घर पर ही rekha की पहली बार amitabh bachchan से मुलाकात हुई थी। अमिताभ जया के बॉयफ्रेंड थे। ये वो समय था जब अमिताभ सफलता से दूर थे और सिर्फ एक ही इंसान उनका हौसला टूटने नहीं देता था, वो थी जया बच्चन। 1973 में अमिताभ और जया के फिल्म जंजीर रिलीज हुई। उसकी सफलता ने क्या-क्या चेंज किया ये आप सब जानते हैं। अमिताभ और जया ने शादी करने का फैसला कर लिया और 3 जून 1973 को शादी कर ली। इस शादी में rekha को नहीं बुलाया गया। इस बात से rekha को बहुत बड़ा झटका लगा। rekha ने कहा, मैं जया को अपनी बड़ी बहन मानती थी। जब मुझे कोई सलाह देती थी तो सीरियसली मैं उसकी बात सुनती थी, पर मुझे लग रहा है कि जया तो हर ऐरे गोरे को सलाह देती है, उसको लोगों पर डोमिनेट करने की आदत है। मैं उसी बिल्डिंग में रहती हूं, फिर भी जया ने मुझे अपनी शादी में नहीं बुलाया। निर्देशक दुलाल गुहा ने एक फिल्म शुरू की, दो अनजाने, जिसमें अमिताभ और rekha को साथ में साइन किया गया। तब तक rekha ने असल में कोई ढंग का रोल नहीं किया। एक बात और थी, rekha को अमिताभ के साथ काम करने का मौका मिल रहा था, जो जंजीर और दीवार के बाद अब बड़े स्टार थे। और सबसे बड़ी बात, अमिताभ rekha की दीदी भाई के पति भी थे। सही टाइम पर सेट पर आना, तैयार होना, डायरेक्टर के साथ सीन डिस्कस करना, समझना और बैकअप के बाद बिना समय खराब किए अपने घर लौट जाना। जैसे अमिताभ का डिसिप्लिन मशहूर था, वैसे ही rekha का इनडिसिप्लिन भी मशहूर था। rekha के बारे में मशहूर था कि वह फिल्म का सेट छोड़कर कहीं भी कभी भी घूमने चली जाती थी। rekha ने खुद कहा था कि मैं प्रोड्यूसर के खर्चे पर बहुत घूमी हूं। दो अनजाने की शूटिंग के समय सबको लग रहा था कि फिल्म बनने में प्रॉब्लम आएगी, पर सब हैरान हो गई है। वो समय था जब rekha अमिताभ को हर रोज काम करते देखती, उनके साथ काम करती, उन्हें ऑब्जर्व करती। rekha ने अब तक कोई भी ऐसा इंसान नहीं देखा था जिसने rekha को इतना प्रभावी किया हो। अमिताभ का ऐसा असर हुआ था rekha पर कि rekha ने सबको हैरान करते हुए सुबह छह बजे सेट पर पहुंचना शुरू कर दिया था। अमिताभ की परफेक्शन से rekha बहुत इंप्रेस थी। जाहिर था rekha अमिताभ की तरफ खींची चली जा रही थी। सिमी ग्रेवाल के शो में rekha ने कहा था अमिताभ शादीशुदा थे। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता था।